एक कमरे में मिली चार लाश, मां, बेटे-बेटी की बॉडी बेड और एक महिला की फर्श पर पड़ी थी। डीडवाना दो बहनों और भाई बहन की संदिग्ध अवस्था में मौत हो गई। मां और बेटे-बेटी के शव कमरे में बेड पर और एक महिला की बॉडी फर्श पर पड़ी मिली। कमरे में चार फंदे भी मिले जो कटे हुए थे। सूचना पर पुलिस मौके पर पहुंची। पुलिस ने कमरे की वीडियोग्राफी कराई। पुलिस ने मामले में सात आरोपियों को राउंड अप किया है। मामला डीडवाना के मौलासर इलाके का शुक्रवार देर रात 11 बजे का है। डीडवाना डीएसपी धर्मपाल पूनिया ने बताया कि थाना इलाके के गांव नुवा में नाजिया बत्तीस पत्नी सलाउद्दीन, साजिया बानो तीस पत्नी लियाकत अली और साजिया की बेटी कनिष्का बानो सात बेटा अबीर चार की संदिग्ध परिस्थितियों में मौत हो गई। दोनों सगी बहनों का पीहर सीकर के सिंगरावट गांव में है। इनकी शादी नुवा में 2015 में एक ही परिवार में सगे भाइयों से हुई थी। दोनों बहनें ससुराल में अलग मकान में रह रही थी। इनके पति सलाउद्दीन और लियाकत सऊदी अरब में काम करते हैं। पीहर पक्ष के लोगों ने ससुराल पक्ष के सात लोगों के खिलाफ मर्डर का मामला दर्ज कराया। पुलिस ने आरोपी सास मंगेज बानो, नंदोई शौकत खान, मामा ससुर अलादीन खान, मौसा ससुर ताज मोहम्मद, गोविंद मेघवाल, ननद जमीला बोनो, रिश्तेदार अयूब खान को राउंड अप कर लिया। घटना के समय दोनों महिलाओं के सास ससुर मौके पर थे। आरोपी सास पड़ोस के मकान में छिपी थी। महिलाओं के पतियों को सऊदी से बुलाया गया है। मृतकाओं के पिता सीकर के सिंगरावट निवासी पूर्व सैनिक समंदर खान अट्ठावन ने मौलासर थाने में रिपोर्ट दर्ज कराई। रिपोर्ट में बताया शादी के कुछ समय तक तो सब ठीक था। इसके बाद दोनों बेटियों के पति, उनकी मां, ननद और अन्य रिश्तेदार दहेज कम देने के ताने देने लगे। कहते थे कि कार नहीं दी, समाज में हमारी नाक कटवा दी। ससुराल वाले बोले इनका जीना हराम कर दो। बेटियों की सास मंगेज बानो, ससुर ताजू खां सरदारपुरा, मामा ससुर अल्लादीन खां झाड़ोद, नंदोई शौकत खान, ननद जमीला बेटियों के पतियों को उकसाते कि ये दहेज की मांग पूरी नहीं कर रहे हैं, इनका जीना हराम कर दो। ससुराल वालों ने बेटियों को घर से निकाला तो 17 जनवरी को सीकर के धोद थाने में मामला दर्ज करा दिया। इस पर धोद थाने में दोनों पक्षों को बुलाया गया। नंदोई शौकत खान और मामा ससुर अल्लादीन खान ने थाने में ही साफ कहा कि दोनों लड़कियां अगर अब ससुराल आई तो सही सलामत वापस नहीं लौटेंगी। पिता ने बताया धोद थाने में समझाइश के बाद बेटे अशफाक 22 ने दोनों बहनों को ससुराल नुवा छोड़ दिया था। 18 जनवरी की शाम बेटियों से फोन पर बात हुई थी। बेटियों ने बताया कि ससुराल के लोग घर आए हैं, कुछ प्लानिंग कर रहे हैं।
जेठानी रुखसाना बानो, अफसाना बानो, नसीम बानो कह रही थी कि इनको जान से मार दो। 19 जनवरी को बेटियों को फोन किया, लेकिन बात नहीं हो पाई। इसके बाद बेटा अशफाक नुवा गया। वहां से अशफाक ने फोन कर बेटियों और दो बच्चों की मौत की सूचना दी। इसके बाद मौलासर पुलिस को सूचना दी गई। रात 11 बजे पुलिस मौके पर पहुंची। पुलिस की चवालीस सेकेंड की वीडियोग्राफी में एक छोटे से कमरे में बेड पर तीन शव नजर आए। मृतक नाजिया, साजिया छह भाई बहन थे। दोनों के भाई अजरुद्दीन 26, अशफाक 22 हैं। इसके अलावा बहन खेरून निसा 35 और अनिशा 23 हैं। भाई अजरुद्दीन आर्मी में है और अशफाक ड्राइवर है। पिता समंदर खान अट्ठावन, मां इस्लाम बनो पचपन, सीकर के धोत थाना इलाके के सिंगरावट गांव में रहते हैं। परिजनों का धरना, शव लेने से इनकार। डीडवाना के बांगड़ हॉस्पिटल में सभी आरोपियों को गिरफ्तार करने की मांग को लेकर पीहर पक्ष और समाज के लोगों ने धरना दिया था। परिजनों ने शव लेने और पोस्टमार्टम की कार्रवाई से इनकार कर दिया था। आरोपियों को पकड़ने के बाद घरवाले शवों के पोस्टमार्टम के लिए राजी हुए।